नमस्कार। भड़ास निकालना जरूरी है, क्योंकि पता है आपको अंदर कुछ आपके गुब्बार भर रहा है, अंदर कुछ बात है। अगर उस बात को आप बाहर नहीं निकालोगे तो फिर क्या होगा? आप बिजनेस में, आप दोस्तों के साथ में, आप परिवार में कहीं बैठे हो, छोटी मोटी बातें होती है, नकारात्मक बातें होती है, आपको गुस्सा आता है, कुछ ऐसी बातें होती है जो आप उनको कह नहीं सकते हो, लेकिन अंदर ही अंदर मन में घुटन होती है, अंदर ही अंदर मन में आपको एक ऐसा होता है कि यार मैं मेरी भड़ास कहां निकालूं। पता है आपको भड़ास निकालना बहुत जरूरी है। अगर आपने अपनी भड़ास, आपने अंदर का गुस्सा किसी पे नहीं निकाला, या फिर आपने अपनी मन की बात किसी को नहीं कही, तो हो सकता है वो आपके लिए नुकसानदायक हो, आपको मेंटली डिस्टर्ब कर सकती है, आपको अंदर से कुछ न कुछ डिजीज पैदा कर सकती है। आपने प्रेशर कुकर देखा होगा, जब वो गैस पे पड़ा होता तो धीरे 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 भाप बनती और धीरे धीरे सीटी आती है। और पता है कभी कभी ऐसा होता है जब सीटी नहीं आती तो वो प्रेशर कुकर क्या करता है, वो ब्लास्ट कर जाता है। तो अंदर का गुब्बार, अंदर की नेगेटिविटी, अंदर के जो आपके जो अंदर का गुस्सा है वो निकलना बहुत जरूरी है। अब आप कहोगे सर गुस्सा निकलना जरूरी है, लेकिन आपके, आप पहले भी आपने बताया कि गुस्सा नहीं करना, किसी के ऊपर नहीं करना, तो अपनी भड़ास कैसे निकालें, कैसे किसी के ऊपर अपनी भड़ास निकालें और कैसे अपने मन को हल्का करें। अमेरिका का कीन विश्वविद्यालय की एक रिसर्च रिपोर्ट कहती है कि मन के अंदर की भड़ास निकालनी बहुत बहुत जरूरी है। आप अपने मन के अंदर की भड़ास निकालते हो ना तो आप स्वस्थ रहते हो, आपकी मेंटल हेल्थ अच्छी होती रहती है और आपका हार्ट अच्छा रहता है। अगर आप भड़ास नहीं निकालते हो तो आपको हार्ट की बीमारी हो सकती है, आपको मेंटली बीमारी हो सकती है, आप स्वस्थ नहीं रह सकते। अब रही बात कि हम भड़ास निकालें तो कैसे निकालें, किस पे निकालें? आप कह रहे हो सर भड़ास निकालनी चाहिए, मन के अंदर के गुब्बार को निकालना चाहिए, लेकिन कैसे? ऐसे निकालिए। आपके मन में किसी के प्रति बैर भावना है, किसी के प्रति गुस्सा है, तो सबसे पहले आप क्या करें, कांच के सामने खड़े हो जाए और उसको जो मन में आए बोलिए, जितनी बार बोलना बोलिए, अपनी भड़ास उसको अपने कांच के सामने निकालिए। अगर आप किसी व्यक्ति को फेस टू फेस इसे कहोगे तो हो सकता है आपकी लड़ाई हो सक, हो जाए और आपके रिलेशन खराब हो जाए, आप हाथापाई की नौबत आ सकती है। आप ऐसा ना करें, आप कांच के सामने आपने जितना भी बोलना है, भड़ास निकालनी है निकाल लें, अपना मन का गुब्बार निकालना निकाल लें। मन के गुब्बार को अंदर मत रखना, मन के गुब्बार को बाहर निकालना, आपका मन शांत होगा, आपका मन हल्का होगा।
और आप एक या दूसरा ये तरीका भी अपना सकते हो। अगर आपके मन में किसी के प्रति बेर भावना है, किसी के प्रति आपके मन में कोई गुस्सा है, निकालना है, तो अपने करीबी से बात करें, अपना कोई खास हो उससे बात करें, उससे ही बात करना, अपना कोई खास हो अपने मन की बात उससे बताना। अगर आप हर किसी को अपने मन की बात बता दोगे ना, तो आपकी बात वो सामने वाले को कहेगा कि यार वो तेरे लिए ये कर रहा है, वो तेरे लिए ये कर रहा है, तो आपके लिए वो नुकसान हो सकता है, वो आपके लिए आपके रिलेशन बिगड़ सकते हैं। तो अपने मन की भावना, अपने मन का गुस्सा, अपने मन की फीलिंग किसी को कहनी है तो अपने खास करीबी को कह दे, आपका मन हल्का होगा, आप रिलैक्स महसूस करोगे और आप एकदम एक हल्का पॉजिटिविटी महसूस करोगे। तो अपना कोई खास करीबी हो उससे अपने मन की भावना, उससे अपने मन की भड़ास कह दे कि यार वो ऐसा है, वो ऐसा है, उसने ऐसे किया वैसे किया, अपने करीबी से ऐसे कह दे। भड़ास को सकारात्मकता में ले। बहुत सारे ध्यान देगा, जो मजबूत व्यक्ति होते हैं ना, उनके अंदर गुस्सा होता है, भड़ास होती है, वो क्या करते हैं, वो अपने ऊपर निकालते हैं, एक पॉजिटिविटी के रूप में लेते हैं। एक अच्छा, जैसे कि आपने, मैं एक अच्छा एग्जांपल बताता हूं आपको, विराट कोहली। विराट कोहली ने एक बार कहा था, जरा सर आप जब क्रिकेट में फॉर्म नहीं चलती है, आप रन नहीं बनाते हो, तब आपको गुस्सा आता है, तो तब आप क्या करते हो? तो विराट कोहली ने क्या कहा कि वो गुस्सा, वो ANGER मैं अपने आप पर निकालता हूं, मैं खूब नेट प्रैक्टिस करता हूं, मैं डबल नेट प्रैक्टिस करता हूं, मैं अपना पसीना नेट प्रैक्टिस पर निकालता हूं, मैं अपना गुस्सा नेट प्रैक्टिस में निकालता हूं। जो मजबूत इच्छा शक्ति वाले लोग होते हैं ना, वो अपनी भड़ास, अपनी गुस्सा अपने आप पर निकालते हैं और अपने आप को और निखारते हैं, अपने आप को और कुछ अच्छा करते हैं। अगर आपको किसी की बात पसंद नहीं आ रही, आपको लगता है ये बार बार ऐसी गंदी बात करता है, उसे बार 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 मैं परेशान होता हूँ, बार बार मुझे गुस्सा आता है, तो आप सामने वाले व्यक्ति से अकेले में बात करें, उससे सबके सामने अपनी बात उस व्यक्ति को ना कहे जिस व्यक्ति को आपकी उसको पसंद नहीं कि यार ये बात करता है ऐसे मेरे को पसंद नहीं, आपके मन में कुछ बात है, आप उसको कुछ कहना चाहते हो तो अकेले में बात करें, सबके सामने मत कहें। आपके मन की भावनाएं हैं, आपके अंदर जो कोई गुस्सा है, तो आप उसे अकेले में बात करें। आप कहेंगे यार तू ये अच्छा नहीं कर रहा है, तेरी ये बात मुझे पसंद नहीं है, तेरे को ये हरकतें मुझे पसंद नहीं, तो अकेले में बात करें। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको मन की भड़ास निकालनी जरूरी है। आप इस तरीके से मन की भड़ास निकाल सकते हैं। आप मन की भड़ास निकालोगे ना तो आपका मन हल्का होगा। आपका ये मन की भड़ास निकालनी बहुत जरूरी है, मन का गुस्सा निकालना बहुत जरूरी है, वरना अंदर ही अंदर ये घुटन होती रहेगी और ये घुटन एक दिन इतनी बार होगी ना, एक दिन ब्लास्ट हो सकती है। और वो ब्लास्ट ऐसी होती है ना, सब कुछ तहस नहस कर देती है। तो इससे पहले, सब कुछ तहस नहस होने से पहले आप क्या करोगे, पहले आप उस भड़ास को, उस गुस्से को पहले शांति से बाहर निकाल लें।